सो गाइस कमेंट करके मुझे जरूर बताओ कि अभी इस साल BOARD EXAM में आपका टारगेट कितना है, कितने परसेंट का आपने टारगेट रखा हुआ है। और इसी के साथ एक चीज मैं आप सभी को और पूछना चाहूंगा कि कितने बच्चों को प्लीज अभी तक ये डाउट था पेन और पेंसिल लेके कि हम कहाँ पेन यूज करना चाहिए, हमें कहाँ पेंसिल यूज करना चाहिए। तो वो चीज़ों को इस वीडियो को मैं बहुत अच्छे तरीके से क्लियर करने वाला हूँ, जिससे आपका पूरा का पूरा डाउट खत्म हो जाएगा। तो भाई एक लाइक तो बनता है, इस वीडियो पे टारगेट लाइक 1000 रखता हूँ और 500 कमेंट का मुझे लगता है फटाफट पूरा कर दोगे। तो अगर मैं बात करूंगा इस, देखो स्ट्रेट फॉरवर्ड बात बोलूंगा और जिससे आप एकदम आराम से सब चीजें समझ जाओगे। देखो जो आपका लैंग्वेजेस होता है उस लैंग्वेजेस में जो आकलन कृति आता है, जैसे ऐसे बॉक्स बनाना रहता है, ऐसे सर्कल बनाना रहता है, वो सभी चीजें आपको पेन का यूज करके करना चाहिए। मतलब कहने का मतलब जो भी चीज आप लैंग्वेजेस में यूज कर रहे हो सभी चीजों का वहां पेन से ही ड्रॉ करना है, पेंसिल यूज करना नहीं है। अब दूसरी बात, पेंसिल कहां यूज करना चाहिए? देखो साइंस के अंदर जितने डायग्राम्स हमें ड्रॉ करने हैं, साइंस के जो डायग्राम्स होते हैं उनको पेंसिल से ड्रॉ करना चाहिए। अगर आप वहां पेन यूज कर देते हो तो भाई कोई रॉन्ग नहीं होता, कोई मार्क्स नहीं कट होता। बट एक चीज का बस प्रॉब्लम हो जाता है कि जब हम डा-, हम डायग्राम ड्रॉ करते हैं तो बहुत बार मिस्टेक हो जाता है, तो हमें बार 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 रफ करके फिर से हमें सही करना रहता है। तो अगर पेंसिल से करेंगे तो कुछ गलत हो गया तो हम उसको सही कर लेंगे, बट पेन से कर लेंगे तो भाई बोर्ड का शीट हम बार बार खराब नहीं कर सकते। इसलिए साइंस के जो डायग्राम्स है उनको हमें किससे ड्रॉ करना चाहिए, पेंसिल से ड्रॉ करना चाहिए, और लेवलिंग उसको हमें किससे करना चाहिए, पेन से करना चाहिए। और ले आप डायग्राम से रिलेटेड एक रूल है जो ऑलरेडी अपने वीडियो अपने चैनल पे डाला हुआ है, जिसको आपको देखना चाहिए और समझना चाहिए। अगर आप चाहोगे कि सर फिर से डायग्राम से रिलेटेड रूल हमें बना के दे दो, तो भाई वो चीजें मैं आप तक पहुंचा दूंगा। इसके बाद एक डाउट आपके मन में और ये चलता है कि सर हमें क्या, हमें जेल पेन यूज करना चाहिए, हमें क्या इंक पेन यूज करना चाहिए। देखो इसके पीछे भी कोई बोर्ड का रूल नहीं है कि अगर आप जेल पेन यूज करोगे, इंक पेन यूज करोगे तो आपका पेपर कैंसिल कर दिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, इसलिए मना किया जाता है, इसके पीछे का रीजन ये है कि जो जेल पेन और इंक पेन होता है बहुत बार फैल जाता है, क्योंकि पेपर बहुत बुरे बुरे कंडीशन से गुजरता है, यहाँ वहाँ ऐसा वैसा रख के गुजरता है, तो बहुत बार वो फैलने के चांसेस रहते हैं। इसलिए बच्चों को ये सजेशन दिया जाता है कि आप बॉल पेन यूज करो, ज्यादा बेटर है। नहीं तो अगर क्या होगा कि अगर कुछ फैल गया, पेपर पूरा पूरा खराब हो गया, तो at, at the last loss आपका ही होगा कि वहां मार्क्स मिलने वाला नहीं है। इसलिए 100 की सीधी बात, आप क्या यूज कर लो, बॉल पेन। इसके लिए कोई रूल नहीं है कि अगर आप यूज करोगे तो आपके मार्क्स जीरो कट हो जाएगा, आपने पूरा दिख रहा है फिर भी आपको मार्क्स जीरो हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो शायद मेरी बात समझ में आ गई होगी। अगर और भी कोई इससे रिलेटेड डाउट है तो प्लीज कमेंट करके मुझसे पूछो, सभी चीजें हम आप तक लेके आ जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।